ये इंडिया की पहली स्पोर्ट्स बाइक है जिसको आप आठ हज़ार रुपये में घर लेके जा सकते हो, जिसमें आपको मंथली EMI मिलती है दो हज़ार आठ सौ रुपये की। ये है हीरो की तरफ से न्यूली लॉन्च एक्सट्रीम 125 आर, जो कि अब आपको सिंगल चैनल एबीएस में मिल जाती है। आज की वीडियो में मैं आपको इस बाइक के डिटेल में प्राइस के बारे में बताऊंगा, डिटेल में इसके फाइनेंस के बारे में बताऊंगा, मिनिमम Down Payment आप कितनी करा सकते हो, मैक्सिमम कितने साल के लिए इस बाइक पे लोन ले सकते हो, वो सारी चीज़ें आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए रिव्यू स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसके कुछ फीचर्स के बारे में बता देता हूँ। फ्रंट से जो आपको लुक देखने को मिलती है पूरी स्पोर्टी लुक देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको डी आर एल्स एल ई डी में मिल जाते हैं और इसकी जो हेडलाइट है वो भी आपको एल ई डी में मिलने वाली है। इसके जो इंडिकेटर है ये भी आपको एलईडी में मिल जाते हैं, कुछ इस तरीके से ब्लिंक करते हैं और इसमें आपको हज़ार्ड लाइट का भी ऑप्शन मिल जाता है जो कि कुछ इस तरीके से है। अब बात करते हैं इसके फ्रंट टायर की। फ्रंट टायर आपको जो मिलता है वो 19 बाई 19 बाई 17 इंच का मिल जाता है, जिसमें आपको डिस्क ब्रेक 240 एम एम की मिलती है, सिंगल चैनल एबीएस इसमें मिल जाता है। और इस बाइक में जो आपको सीट मिलती है वो आपको स्प्लिट सीट देखने को मिल जाती है, जो कि 794 एम एम की इसकी सीट हाइट है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इस बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस 180 एम एम का आपको मिलने वाला है। बात करें इस बाइक के इंजन की तो इसमें आपको 124 सीसी का एयर कूल्ड इंजन मिलने वाला है, जो मैक्सिमम हॉर्स पावर जनरेट करता है 11 बीएचपी की। रियर से लुक कुछ इस तरीके की देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको टेल लाइट एलईडी में मिल जाएगी और इसके जो इंडिकेटर है वो भी आपको एलईडी में मिलने वाले हैं। रियर टायर जो आपको मिलता है वो आपको 120 80 17 का देखने को मिल जाता है और रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाती है। इस बाइक का जो कर्व वेट है वो आपको 136 केजी का मिलने वाला है और ये जो बाइक आती है 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है, जिसमें आपको साइड स्टैंड भी मिलने वाला है और डबल स्टैंड भी मिलने वाला है। और इस बाइक का जो टैंक है ये आपको 10 लीटर का मिल जाता है, जिसमें आपको एक्सट्रीम की दोनों तरफ बैजिंग देखने को मिल जाती है। स्विचेस इसमें आपको न्यू स्टाइलिश स्विचेस देखने को मिलते हैं। राइट साइड में भी आप देख सकते हो और लेफ्ट साइड के भी स्विचेस मैं आपको दिखा देता हूँ। ऊपर की तरफ आपको हज़ार्ड लाइट का ऑप्शन मिलता है, डे रनिंग लाइट का ऑप्शन मिल जाता है, इंडिकेटर का ऑप्शन मिल जाता है, साथ में हॉर्न का ऑप्शन मिलने वाला है। बात करें इस बाइक के मीटर की तो इसमें आपको जो मीटर है डिजिटल में मिलेगा, speedometer, odometer, trip meter, tachometer सारा आपको डिजिटल में देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन कनेक्टिविटी भी मिलने वाली है। नीचे आपको सारे इग्निशन देखने को मिल जाते हैं। ऊपर आपको गियर पोजीशन का भी ऑप्शन मिलने वाला है, टाइमिंग का ऑप्शन मिल जाता है, फ्यूल का ऑप्शन मिल जाता है और टोटल किलोमीटर कितनी चली है वो भी आपको मिलने वाला है। अब बात करते हैं इस बाइक के डिटेल में प्राइस के बारे में। और ये जो मैं आपको प्राइस बताने वाला हूँ ये मैं आपको दिल्ली एनसीआर का बताऊंगा। अगर आप दिल्ली एनसीआर से हो तो ये स्कीम आपके लिए ही होने वाली है। अगर आप अदर स्टेट से हो तो आपको नियर बाई शोरूम जाके ही इस बाइक का प्राइस कंफर्म करना पड़ेगा। इसका दिल्ली में ex showroom price ninety nine thousand five hundred rupees है। रोड टैक्स इसमें eight thousand four hundred sixty four rupees होता है, जो कि एक्स शोरूम का 8% होता है। इंश्योरेंस इसमें 7,672 का मिलता है, जिसमें आपको एक साल जीरो डेप, 4 साल थर्ड पार्टी इंश्योरेंस मिलने वाला है।
एक्सेसरीज के other charges seven fifty rupees आपको पे करने होते हैं। हेलमेट इसमें आपको एक हज़ार पैंतालीस रुपये का मिलता है, ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं मिलता। टोटल ये गाड़ी आपको एक लाख सत्रह हज़ार चार सौ इकतीस में मिलती है, जिसमें आपको वारंटी पाँच साल या सत्तर हज़ार किलोमीटर की मिल जाती है। इसको आप एक्सटेंड भी करा सकते हो। सर्विस इसमें चार फ्री मिलती है, लेबर एंड वॉशिंग चार्जेस में फ्री रहेगा। नंबर प्लेट आपको तीन से चार दिन में शोरूम से मिल जाती है। आरसी आपको पंद्रह से पैंतालीस दिन में मिलती है। इन केस आप कोई चॉइस का नंबर लेते हो तब बाई पोस्ट आपके घर आती है। ये तो हो गई इसकी कैश की डिटेल। अब बात करते हैं इसके फाइनेंस की। फाइनेंस की स्कीम जो मैं आपको देने वाला हूँ, ये मैं आपको प्राइवेट बैंक की दूंगा। अगर आपके पास इनकम प्रूफ है, सिबिल आपका 750 प्लस है और ओन हाउस प्रूफ आपके पास है, तब आप इस बाइक पे 95% तक लोन करा सकते हो। ऑन रोड का 95% जो लोन होगा एक लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ साठ रुपये होगा, जिसमें आपकी डाउन पेमेंट आने वाली है। ऑन रोड में से माइनस करेंगे 95% लोन को, पाँच हज़ार आठ सौ इकहत्तर रुपये डाउन पेमेंट आ जाएगी, जिसमें आपको एचपी के फाइव हंड्रेड रुपीज़ चार्ज पे करने पड़ते हैं। और इसमें जो बैंक के चार्जेस हैं दो हज़ार दो सौ इकतीस रुपये पे करने पड़ेंगे, जो कि 95% लोन का दो परसेंट होगा प्रोसेसिंग फ़ीस। टोटल शुरू में आठ हज़ार छः सौ दो रुपये देने हैं और इस बाइक को आप घर लेके जा सकते हो। EMI डिटेल की बात करें तो EMI इसमें जो स्टार्ट होती है वो आपकी डेढ़ साल से स्टार्ट हो जाती है। अगर आपकी सैलरी काफ़ी अच्छी है तब आप इसमें अठारह मंथ्स की EMI करा सकते हो, जो कि सात हज़ार एक सौ चवालीस रुपये होगी। और पाँच हज़ार पाँच सौ छियानवे रुपये की आप दो साल की EMI इसमें करवा सकते हो। चार हज़ार इकसठ रुपये की आपकी थर्टी सिक्स मंथ्स की EMI आएगी, जो कि तीन साल के लिए वैलिड है। और तीन हज़ार तीन सौ छः रुपये की आपकी फोर्टी एट मंथ्स की EMI आएगी, जो कि चार साल के लिए वैलिड है। इसमें जो बैंक लोन देता है मैक्सिमम चार साल के लिए ही लोन देगा। ये हो गई इनकम प्रूफ के लिए स्कीम। अब बात करते हैं नॉन इनकम प्रूफ केस में कि आपको क्या स्कीम मिलने वाली है। अगर आप जॉब करते हो, सैलरी अकाउंट में नहीं आती है, या बिजनेस करते हो तो आपके पास आईटीआर नहीं है, तब आपका जो लोन होगा वो 80% तक लोन होगा। ऑन रोड का eighty percent ninety three thousand nine hundred rupees हो जाएगा। डाउन पेमेंट जो आपकी आएगी ऑन रोड में से माइनस करेंगे एटी परसेंट लोन को, तो तेईस हज़ार चार सौ सतासी रुपये आपकी डाउन पेमेंट आने वाली है। एचपी का फाइव हंड्रेड रुपीज़ चार्ज ऐड हो जाता है और इसमें आपको तीन परसेंट प्रोसेसिंग फ़ीस पे करनी पड़ती है एटी परसेंट लोन की, जो कि अट्ठाईस सौ नौ रुपये है। शुरू में आपको छब्बीस हज़ार सात सौ छियानवे रुपये देने हैं। और EMI की बात करें तो इसमें डेढ़ साल से EMI स्टार्ट हो जाती है। छः हज़ार उनतालीस रुपये की आपकी एटीन मंथ्स की EMI होगी, जो कि डेढ़ साल के लिए है। और चार हज़ार सात सौ पैंतीस रुपये की आपकी दो साल की EMI आने वाली है। तीन हज़ार चार सौ तिरालीस रुपये की आपकी तीन साल की EMI इसमें आपको मिलने वाली है। और दो हज़ार आठ सौ आठ रुपये की आपको फोर्टी एट मंथ्स की EMI मिलेगी, जो कि चार साल के लिए वैलिड है। इसमें भी जो लोन होता है मैक्सिमम चार साल के लिए ही लोन होगा। अब बात करते हैं इसमें डॉक्यूमेंट क्या रिक्वायर्ड रहते हैं। डॉक्यूमेंट केवाईसी के लिए इसमें PAN card, Aadhaar card, electricity bill आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी बिल नहीं है, दिल्ली में आप रेंट पे रहते हो, आधार कार्ड आपका दिल्ली का है, तब आपका इस बाइक पे जो लोन होगा 65 टू 75 परसेंट लोन होगा एज पर सिबिल और थ्री मंथ्स की बैंक स्टेटमेंट इसमें रिक्वायर्ड रहती है, दो चेक इसमें रिक्वायर्ड रहेंगे, एक फ़ोटो इसमें रिक्वायर्ड रहेगी। ये तो हो गई इसकी फाइनेंस की स्कीम। अगर आप इस बाइक के टेस्टेड लेना चाहते हो तो शोरूम का कॉन्टैक्ट नंबर, शोरूम का एड्रेस डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, आप वहाँ से भी इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ये थी मेरी छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।